वीडियो के टाइटल से तो आपको पता चल ही गया होगा कि आज हम लोग Vitamin C के बारे में बात करने वाले हैं। जी हाँ, हम लोग सबको जानेंगे Vitamin C के बारे में कि Vitamin C serum जो है वो क्या काम करती है, किसको लगाना चाहिए, कब लगाना चाहिए, कैसे apply करना चाहिए, स्पेशली कैसे ख़रीदना चाहिए, क्योंकि Vitamin C serum जो होते हैं वो काफ़ी एक्सपेंसिव होते हैं। तो आज हम लोग ये सब चीज़ों के बारे में जानेंगे और फिर मेरा रिकमेंडेशन रहेगा कि India के best vitamin C serum आप कौन सा यूज़ कर सकते हैं। तो पहले मैं बता दूं कि जो भी क्वेश्चन एंड आंसर हम लोग यहाँ पे जानने वाले हैं अबाउट Vitamin C serum, उस सब का टाइम स्टैम्प मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अगर आप कुछ पार्ट स्किप करना चाहते हो, कोई दूसरा पार्ट देखना चाहते हो, तो वो आप डायरेक्टली जाके चेक कर सकते हो। तो first of all vitamin C serum होता क्या है? Vitamin C serum होता है, फर्स्ट ऑफ ऑल सेरम जो चीज़ होती है वो एक लाइट कंसिस्टेंसी का, मतलब वाटर जैसे कंसिस्टेंसी का या जेल से थोड़ा सा पतला कंसिस्टेंसी का एक प्रोडक्ट होता है जो कि किसी ट्रीटमेंट के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। अब Vitamin C serum जो है ये ऑब्वियसली Vitamin C है इसमें, और सेरम में सबसे ज़्यादा मात्रा, सबसे ज़्यादा क्वांटिटी की कोई कॉन्सेंट्रेशन होती है ऑफ वन पर्टिकुलर थिंग। तो जैसे कि हम लोग बात करें Vitamin C serum की, मतलब इस सेरम में Vitamin C का कॉन्सेंट्रेशन ही बहुत ज़्यादा रहता है। अभी हम लोग बात करेंगे कि Vitamin C serum में क्या होता है, क्यों आपको यूज़ करना चाहिए। तो जैसे मैंने बताया ये एक ट्रीटमेंट प्रोडक्ट है। Vitamin C एक ट्रीटमेंट का काम करती है। स्पेशली क्या होता है कि Vitamin C ह्यूमंस जो है हम अपने चेहरे पे, अपने स्किन पे वो प्रोड्यूस नहीं कर पाते हैं जब हमारा थोड़ा सा एज हो जाता है, जस्ट लाइक आफ्टर ट्वेंटीज़। उसके बाद हमारे स्किन में जो है Vitamin C का प्रोडक्शन बंद हो जाता है एंड ड्यू टू सन के जो डैमेजिंग रेज है और फिर एनवायरमेंटल इश्यूज़ के लिए भी हमारे स्किन में जो है Vitamin C की कमी हो जाती है और हम हमारे चेहरे पे फाइन लाइंस होना शुरू हो जाता है, स्किन डल हो जाता है या फिर पैचेस आ जाते हैं या फिर ऐसे ही स्किन रिलेटेड कुछ कुछ प्रॉब्लम्स आ, आ जाती हैं। तो Vitamin C एक ऐसा चीज़ है जो हर एक प्रॉब्लम को सॉल्व करती है, मतलब हर प्रॉब्लम की सॉल्व है ये Vitamin C serum. तो अगर इनमें से आपका कोई भी स्किन इशू है, जैसे कि बहुत ज़्यादा ड्राइनेस है या फिर पैचीनेस है, अनइवन स्किन टोन है या फिर फाइन लाइन्स है, रिंकल्स है, इस सब के लिए आप Vitamin C यूज़ कर सकते हो। ये एक एंटीऑक्सीडेंट होता है और सेरम जो, अगर आप Vitamin C serum यूज़ कर रहे हैं तो इसमें Vitamin C का कंसंट्रेशन सबसे ज़्यादा होता है, तो ये बहुत अच्छे से आपकी स्किन पे काम करता है। अभी हम लोग बात करेंगे कि Vitamin C serum कैसे सिलेक्ट करना है। देखिए, बाज़ार पे बहुत सारे Vitamin C serum मिलते हैं, लेकिन आपके स्किन के लिए कौन सा अच्छा है ये समझ के आपको ख़रीदना पड़ेगा। ये वीडियो बहुत लोग देख रहे हैं, मैं कोई एक रिकमेंडेशन नहीं कर सकती हूँ कि कौन सा सेरम सबसे अच्छा है। इसके लिए आपको कुछ इन्फॉर्मेशन जानने की ज़रूरत है, जैसे कि Vitamin C का कॉन्सेंट्रेशन। बहुत सारे लोग जो हैं, बहुत सारे कंपनीज Vitamin C serum बनाते हैं या फिर क्रीम बनाते हैं और उसको मार्केट करते हैं, लेकिन हर चीज़ का इफेक्टिवनेस वैसे नहीं होता, क्योंकि जब क्रीम में Vitamin C मतलब मॉइस्चराइज़र में प्रेजेंट है तो उसका क्वांटिटी बहुत कम हो जाता है, या फिर पता नहीं वो लोग क्या चीज़ यूज़ करते हैं, so you don't know what is there in that product, right. तो उसका इफेक्टिवनेस बहुत कम होगा। अगर आपको Vitamin C का असली इफेक्ट देखना है तो फिर आपको सेरम यूज़ करना पड़ेगा। अभी मैं आपको बता दूँ, जो सेरम में कॉन्सेंट्रेशन होता है Vitamin C का, उसके कुछ परसेंटेज होते हैं।
जैसे कोई भी परसेंटेज हो सकता है, eight percent, ten percent, fifteen percent, twenty percent, thirty percent, thirty five percent, कोई भी परसेंट हो सकता है। आपको बस इतना ध्यान रखना है कि विटामिन सी जो है वो बहुत ही अनस्टेबल है, मतलब उसको स्टेबलाइज करना to make it effective on your skin ये बहुत डिफ़िकल्ट होता है। तो कोई भी अगर Vitamin C serum आप खरीद रहे हो, फर्स्ट ऑफ ऑल उसमें चेक करना है कि उसमें परसेंटेज मेंशन किया हुआ हो, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर उसमें परसेंटेज नहीं मेंशनड है तो वो आपके लिए काम कर सकती है, नहीं कर सकती है, मतलब you are just wasting your money और you are spending your money in a way जहाँ आपको पता नहीं कि रिजल्ट क्या होने वाला है। लेकिन अगर आपको डेफिनेट रिजल्ट जानना है तो मेक श्योर कि उसमें परसेंटेज लिखा हुआ है। अभी जैसे ही Vitamin C serum का लेवल बढ़ते जाता है वो बहुत ज़्यादा एसिडिक हो जाता है और हमारे चेहरे पे इचिंग या फिर वो टिंजी एक फीलिंग होता है ना, जलना शुरू हो जाता है, वो होता है। तो कोई भी vitamin C serum which is less than ten percent वो स्टेबल नहीं होता, वो कोई काम नहीं करती हमारे चेहरे। तो टेन टू ट्वेंटी परसेंट जो है इसके बीच में विटामिन सी का कॉन्सेंट्रेशन होना चाहिए किसी भी प्रोडक्ट में, क्योंकि उसका जो पीएच बैलेंस है वो मेंटेन रहता है और वो इफेक्टिव भी होता है आपके स्किन इश्यूज़ के लिए। अभी जो लोग बिगिनर हैं वो कैसे सिलेक्ट करें, टेन परसेंट, फिफ्टीन परसेंट या फिर ट्वेंटी परसेंट? टेन परसेंट से शुरू करना चाहिए जिनके स्किन में इरिटेशन है, या फिर आप बिगिनर हो, first time vitamin C use कर रहे हो, so you should go for a lower concentration जो कि टेन परसेंट। उसके नीचे आपको नहीं जाना है, क्योंकि उसके नीचे आप जाओगे एट परसेंट में तो फिर वो काम नहीं करेगी आपके स्किन पे। जैसे जैसे आपके स्किन पे विटामिन सी सूट करता जाता है, आप फिर उसके बाद धीरे धीरे, मतलब फॉर एग्जांपल आप दो महीना या एक बॉटल आप जो है टेन परसेंट का विटामिन सी आप यूज़ कर रहे हो, after your bottle is over, उसके बाद जब आप रिफिल करोगे so you go for fifteen percent. लेकिन ये भी ध्यान रखना है कि कभी भी ट्वेंटी परसेंट से ऊपर नहीं जाना है। बहुत सारे ब्रांड आपको ऐसे भी मिलेंगे जो शायद twenty five percent, thirty percent vitamin C के बारे में बात करते हैं, लेकिन वो आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं होगा, वो आपके स्किन कंडीशन को और भी ख़राब कर सकती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विटामिन सी एक्सपेंसिव क्यों है और उसके बॉटल्स इतने छोटे क्यों आते हैं। एक्चुअली जैसे मैंने बोला, ये बिल्कुल भी स्टेबल सब्सटेंस नहीं है, उसको स्टेबल करने के लिए बहुत कुछ करना पड़ता है ब्रांड्स को, और ये छोटे क्वांटिटी में चाहे जितना भी एक्सपेंसिव हो, ये बहुत छोटे क्वांटिटी में आता है, जैसे कि टेन फिफ्टीन एम एल या फिर थर्टी एम एल में आता है। क्यों? क्योंकि आपको बहुत जल्दी विटामिन सी को रिप्लेस करना होता है, मतलब बॉटल ख़त्म भी नहीं हुआ आपको चेंज करना पड़ेगा। वाई? Because vitamin C जैसे ही ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आता है वो ऑक्सीडाइज होता हो जाता है। तो विटामिन सी का जो सेरम है वो कलरलेस होता है, आप देखोगे तो उसमें बिल्कुल भी कलर नहीं है, कोई पिगमेंटेशन नहीं है। लेकिन अगर कुछ दिन बाद आप देख रहे हो कि उसका कलर चेंज हो रहा है तो आप उसको डिस्कार्ड कर दीजिए, उसको फेंक दीजिए और रिफिल कीजिए, नया वाला ख़रीद के लाइए। इसीलिए इसके बॉटल जो है बहुत छोटे पैकेजिंग में आते हैं और कभी भी अगर कलर चेंज हो जाए तो उसको बहुत दिन से यूज़ मत कीजिए। अभी बात करते हैं who can use vitamin C serum, कौन कौन यूज़ कर सकते हैं Vitamin C serum को। चाहे आप मेल हो या फीमेल हो, man and women both can use vitamin C serum. पर ये एक ट्रीटमेंट प्रोडक्ट है, तो अगर आपके स्किन में कुछ अंडरलाइंग प्रॉब्लम है, जैसे मैंने बताया डलनेस या फिर सन डैमेज हो गया आपकी स्किन पे, या फिर फाइन लाइन्स है, पैचेस हैं, पिगमेंटेशन है, so then you can use vitamin C serum. ऐसा बोला जाता है कि जो ट्वेंटी से लेके ट्वेंटी एंड बिलो जो भी लोग हैं या फिर till twenty five depending upon your skin condition, अगर इनमें से कोई भी प्रॉब्लम या फिर अंडरलाइंग स्किन कंडीशंस आपको नहीं है, so there is no point of using vitamin C serum. इसके बाद अगर आपको कुछ कुछ ऐसे फाइन लाइंस दिखना शुरू हो गया या फिर सन डैमेज दिख रहा है, so you can always go for a vitamin C serum. ये हर एज के लोग यूज़ कर सकते हैं स्टार्टिंग फ्रॉम ट्वेंटी ईयर्स। इसके नीचे भी अगर आप यूज़ करना चाहते हो तो you have to consult your doctor. Next question is how to store a vitamin C serum. कैसे इसको हम लोग स्टोर करें? अभी जैसे मैंने बताया कि ये अगर ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आता है तो वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है, मतलब वो उसका मॉलिक्यूल ब्रेक हो जाता है, फिर वो काम नहीं करता। तो आपको इसको ऐसे जगह पे रखना है जहाँ पे थोड़ा डार्क हो, मतलब डायरेक्ट सनलाइट से एक्सपोजर ना हो, और उसका बॉटल जो है आप बार बार ना खोलें। तो आप देखोगे मोस्ट ऑफ द टाइम ये एक ड्रॉपर वाली बॉटल में आती है, तो अननेसेसरीली Vitamin C serum के बॉटल को मत खोलिए। तो उसको हम लोग स्टैंडिंग पोजिशन में रखेंगे, ऐसे जगह पर रखेंगे जहाँ पर सनलाइट डायरेक्टली एक्सपोज वो नहीं हो सकता है, और उसको बहुत जल्दी लेके ही फिर उसको बंद कर देंगे कि वो ज़्यादा एक्सपोज्ड ऑक्सीजन में ना हो। अभी हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे जो है what is the best time to use vitamin C serum. Vitamin C serum लगाने का बेस्ट टाइम है, आप दो टाइम लगा सकते हो, एक मॉर्निंग एक नाइट पे। लेकिन अगर आप अब भी स्टार्ट कर रहे हो, फर्स्ट टाइम यूज़ कर रहे हो Vitamin C serum, तो मेरा रिकमेंडेशन है कि आप सिर्फ मॉर्निंग में यूज़ करो। एक्चुअली सन डैमेज बहुत ज़्यादा होता है जब भी हम लोग बाहर निकलते हैं, तो ये Vitamin C serum जो है वो हमारे स्किन को सन रेज से प्रोटेक्ट करती है। लेकिन अगर आप दिन में यूज़ कर रहे हो, so it is always recommended that you wear a sunscreen upon your serum. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप सेरम लगाओ, उसके बाद मॉइस्चराइज़र लगाओ, उसके बाद ज़रूर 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 आपको सनस्क्रीन लगाना है। If you are not using a sunscreen ये नहीं काम करेगा और उसके बाद आपको उसके बैड इफेक्ट्स, एडवर्स इफेक्ट भी हो सकते हैं। So always use a sunscreen after you put a vitamin C serum on your skin अगर आप दिन को यूज़ कर रहे हो। अगर आप रात को कुछ और ट्रीटमेंट प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हो जैसे कि रेटिनॉइल, तो ये सब आप कंबाइन नहीं कर सकते हो। तो फंडा यही है कि जो भी इरिटेंट प्रोडक्ट है, विटामिन सी भी थोड़ा इरिटेट करता है स्किन को, तो जो भी इरिटेंट या एक्सफोलिएटिंग एजेंट्स है, ऐसे अगर आप कुछ यूज़ कर रहे हो, दो साथ में आप यूज़ ना करें। तो अगर आप सुबह Vitamin C serum यूज़ कर रहे हैं तो आपका रेटिनॉइल या फिर केमिकल एक्सफोलिएशन जो भी आप यूज़ कर रहे हैं वो सब आप रात में यूज़ करो। सो आप पहले जब स्टार्ट कर रहे हो, you start one time a day, that is in the morning, और फिर धीरे धीरे अगर आपको ज़रूरत समझ में आता है तो you can try two times a day. अभी हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे कि how to apply vitamin C serum on skin. तो अगर आप फेस पे विटामिन सी यूज़ कर रहे हो तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ड्रॉपर से थ्री टू फोर ड्रॉप्स लेना है, इससे ज़्यादा नहीं, और फिर अपने चेहरे पे पूरा फैला के फिर आपको इसको ऐसे डैब करके पूरे स्किन पे उसको फैलाना है। नेक्स्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि विटामिन सी को कैसे लेयर करें, how to layer vitamin C serum on your skin, on your face. तो मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगी कि कौन से प्रोडक्ट के बाद कौन सा आएगा। तो अगर आप सेरम यूज़ कर रहे हो, फर्स्ट ऑफ ऑल कोई भी स्किन ट्रीटमेंट के लिए क्लियर स्किन होना बहुत ज़रूरी है।
फर्स्ट ऑफ ऑल आप अपने स्किन को क्लेंजिंग कीजिए, चाहे वो फोमिंग क्लेंजर हो या ऑयल बेस्ड क्लेंजर हो, कोई भी फेस वॉश हो, कुछ भी हो, आप उसको क्लीन कीजिए। उसके बाद अगर आप टोनर यूज़ करते हो तो कर सकते हैं या फिर इसको स्किप कर सकते हैं। मैंने जैसे बताया कि मैं कभी भी टोनर यूज़ नहीं की, आज भी नहीं करती हूँ, तो that's a no for me. तो अगर आप टोनर यूज़ करते हैं नहीं करते हैं वो पहली चीज़ है। उसके बाद ही आपको जो है सेरम, चाहे कोई सा भी सेरम आप यूज़ कर रहे हैं तो उसके बाद सेरम जाएगा। सेरम के बाद आपको मॉइस्चराइज़र अप्लाई करना है, फिर सनस्क्रीन अप्लाई करना है और उसके बाद अगर आप मेकअप कर रहे हो तो मेकअप कर सकते हैं। अभी हम लोग बात करेंगे कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स के बारे में which you should never pair with vitamin C serum. अगर आप Vitamin C serum लगा रहे हो किसी दिन के एक टाइम पे तो उसी टाइम पे ये दूसरे प्रोडक्ट्स यूज़ मत कीजिए। जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि रेटिनॉइल, क्योंकि ये भी आपके स्किन को इरिटेट कर सकती है, तो दोनों इरिटेंट प्रोडक्ट आप एक साथ लगाओगे तो वो आपके स्किन को और ज़्यादा इरिटेट करेगी। नेक्स्ट है A H A B H A solution exfoliation, it's a chemical exfoliation. अगर आप ऐसे ही कुछ चीज़ें यूज़ कर रहे हो तो वो दिन के किसी और टाइम पर लगाओ। ऐसा नहीं कि अभी सुबह मैं मॉर्निंग रूटीन में I am keeping vitamin C serum and I am also keeping this. तो आप इसको एक नाइट टाइम रूटीन में यूज़ कर सकते हो और विटामिन सी को डे टाइम रूटीन में यूज़ कर सकते हो। Can vitamin C serum cause acne in your skin? Simple answer is no, but if you are using it wrong ये आपको स्किन को बहुत हद तक इरिटेट कर सकती है। तो क्या होता है, विटामिन सी जब हम लोग लगाते हैं, मैंने बोला कि ये एक टिंजी फीलिंग दे सकती है, थोड़ा सा इरिटेटिंग होता है आपके स्किन के लिए। तो अगर ये ज़्यादा इरिटेट कर रहा है तो फिर आपको ब्रेकआउट्स हो सकती है। लेकिन अगर आप मेरी बात जो मैंने पहले बोला था अबाउट द परसेंटेज, अगर आप उसको फॉलो करो, आपकी सेंसिटिव स्किन है या फिर अब अभी आप चालू कर रहे हो, so go for lower concentration like ten percent, उसके बाद you can you know grow the range. अभी हम लोग आएंगे कौन से स्किन टाइप को विटामिन सी यूज़ करना चाहिए। हर एक स्किन टाइप के लिए Vitamin C serum अच्छा है, लेकिन आपका अगर बहुत ही ज़्यादा हाइपर सेंसिटिव स्किन है तो रिकमेंडेड है कि आप Vitamin C serum ना यूज़ करो। अभी आ गया हमारा final question, which is the best vitamin C serum in India. कौन सा Vitamin C serum India में सबसे ज़्यादा अच्छा है? मैं आपको यहाँ पे थ्री ऑप्शंस दूंगी और इनमें से आप कोई भी चूज़ कर सकते हो according to your skin type and remember the concentration. तो फर्स्ट ऑफ ऑल है मिनिमलिस्ट का टेन परसेंट विटामिन सी। ये टेन परसेंट उनके लिए है जो अभी स्टार्ट कर रहे हैं या फिर जिनका सेंसिटिव स्किन है या फिर आप चेक करना चाहते हो वेदर आपको यूज़ करना चाहिए या नहीं। तो ये टेन परसेंट कॉन्सेंट्रेशन बिगिनर्स के लिए बहुत अच्छा है। मेरा नेक्स्ट रिकमेंडेशन है the Derma and Co ten percent, फिर ये टेन परसेंट है और एडेड बेनिफिट है इसमें फाइव परसेंट Niacinamide भी है। तो अगर आप स्टार्ट कर रहे हो, इसका प्राइस भी कंपैरेटिवली बहुत कम है। So if you are if you just want to give it a try कि Vitamin C serum मैं एक बार यूज़ करके देखती हूँ कैसा है, तो you can you should definitely give this a go. इसके बाद थर्ड रिकमेंडेशन है Plum कॉस्मेटिक्स का fifteen percent vitamin C concentration. तो अगर आप लाइक कुछ दिन तक यूज़ कर चुके हो या फिर आपका मैच्योर्ड स्किन है या फिर आप you know you think that your skin can handle all these irritation and agitation, तो फिर you can start with this 15% from Plum.
So these
Were my recommendation. और ये था आज का मेरा पूरा वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा तो एक थम्स अप ज़रूर दीजिएगा। इस वीडियो को बनाने के लिए मुझे बहुत सारा रिसर्च करना पड़ा।
and
I hope this will be very helpful. अगर अच्छा लगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको लगे कि ये इन्फॉर्मेशन किसी और के साथ शेयर करना चाहिए तो वो भी ज़रूर कीजिए। आपका कोई क्वेश्चन हो तो मुझे लिख के ज़रूर बताइए। फिर से मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।